करती हैं वो बैकग्राउंड में या तो सॉन्ग्स चला देती हैं या फिर कुछ भी बैकग्राउंड में ना म्यूज़िक व्यूज़िक मतलब चला देती हैं। तो इनकी बुक में ना कुछ कुछ मिस्टेक्स थी मतलब स्पेलिंग वाइज, तो वो मेरे को थोड़ी खटकी। Hey guys, welcome back to my channel. I am my friend Shubham also CA intermediate student. तो यार मेरे पास ना कुछ टाइम से बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि आपने जिन जिन फैकल्टी से इंटरमीडिएट की क्लासेस ली थी आप उनका थोड़ा रिव्यू बताओ, आप अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करो। और बहुत सारे सब्सक्राइबर्स को तो ये भी नहीं पता कि मैंने Group 1 और Group 2 की कौन कौन सी फैकल्टी से क्लासेस ली थी। I know क्योंकि वो नए सब्सक्राइबर्स हैं और वो पुरानी वीडियोस कम ही देखते हैं, so that's why I am making this video. तो आज की इस वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि मैंने Group 1 और Group 2 की किन किन फैकल्टी से क्लासेस ली थी एंड मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगा कि मुझे कैसी लगी क्लासेस, क्या क्या प्रॉज एंड कॉन्स थे। मैं सब कुछ इस वीडियो में आज डिस्कस करने वाला हूँ। I will be very honest and ये कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है। सो, um, जो भी मेरा जेन्युइन जो मैंने एक्सपीरियंस किया है मैं वही शेयर करूंगा आपके साथ। So watch this video till the end, let's start the video. तो यार सबसे पहले हम बात करते हैं Group 1 की। तो सबसे पहला सब्जेक्ट आता है Accounting, जो कि मैंने parveen sharma सर से उनकी क्लासेस ली थी। तो सबसे पहले वो कॉन्सेप्ट समझाते हैं अच्छे से, उसके बाद कॉन्सेप्ट को लिखवाते भी हैं एंड उस कॉन्सेप्ट की थ्योरी भी लिखवाते हैं एंड then उस कॉन्सेप्ट के रिलेटेड वो क्वेश्चंस अपनी बुक से करवाते हैं। तो ये इनका नॉर्मल पैटर्न रहता है। सो काफ़ी सही पढ़ाते हैं यार। और इनकी दो बुक्स होती हैं। पहली बुक में क्या होता है, ये स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस होते हैं एंड अपने बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। एंड दूसरी बुक होती है जो उनकी स्कैनर आती है। स्कैनर में क्या होता है, जो पास्ट ईयर क्वेश्चंस होते हैं, जो आर टी पीज, एम टी पीज, जो मॉक टेस्ट पेपर्स के जो क्वेश्चंस होते हैं ना पिछले पंद्रह पंद्रह दस पंद्रह सालों के, वो सब उसमें इंक्लूडेड होते हैं विद आंसर्स। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ लगती है मेरे को। तो इनकी कुछ मुझे एज सच कोई प्रॉब्लम लगी नहीं है। अगर कोई भी डाउट आता है तो उन्होंने एक टेलीग्राम ग्रुप बना रखा है, हम उसमें डाउट पूछ सकते हैं, तो वहाँ से रिप्लाई आ जाता है। तो ये तो हुआ अकाउंट्स की बात। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट की तरफ। तो नेक्स्ट सब्जेक्ट आता है Corporate एंड अदर laws. इसमें मैंने क्लासेस ली थी, ankita patni मैम की क्लासेस ली थी लॉ की। एंड यार सच बताऊँ, इनकी क्लासेस लेने के बाद मुझे ऐसा लगा कि यार इनकी क्लासेस अगर मैं ना भी लेता ना, मतलब इनकी नहीं, अगर मैं लॉ की क्लास ना भी लेता ना तो भी मुझसे मैनेज हो जाता। I know कि कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बट लर्निंग भी इंपॉर्टेंट है। तो अल्टीमेटली हमको लर्न तो हमें खुद ही करना है ऑब्वियसली। देखो मेरे हिसाब से अगर मैं इनकी सिर्फ बुक्स परचेस कर लेता और जो इनके मैराथन्स और जो रिवीजन लेक्चर्स यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, अगर मैं उनको भी रेफ़र कर लेता तो uh, मेरे लिए बेटर रहता और मैं और मैं मैनेज कर लेता। बाकी अगर आपको नीड है क्लासेस की तो आप ज़रूर लो। और अगर मैं इनकी बुक्स की बात करूँ तो यार बुक्स मैंने कंपेयर करी स्टडी मैट से, तो मैंने ये देखा कि जो स्टडी मैट और जो इनकी बुक्स हैं वो बिल्कुल ही आइडेंटिकल हैं, सेम टू सेम। मतलब स्टडी मटेरियल की लैंग्वेज होनी चाहिए, बट क्या है कि कुछ फ्लो चार्ट्स वगैरह ऐड किए हुए हैं, बाकी डिट्टो स्टडी मटेरियल एक एक लाइन डिट्टो स्टडी मटेरियल से कॉपीड है। एक डिफरेंस है बस वो है कि कलरफुल है, बाकी सेम स्टडी मटेरियल है। तो इसमें कोई बुराई नहीं है यार, बट मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि बिल्कुल सेम है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो अच्छा नहीं पढ़ाती, मतलब वो बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, मतलब हर हर कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिकली लिंक करवाती हैं, एग्जांपल्स देती हैं अलग अलग, तो बहुत ही बढ़िया पढ़ाती हैं। बट अल्टीमेटली जो सेक्शंस हैं और, और जो प्रोविजंस हैं यार, वो तो हमें खुद ही लर्न करने हैं, because examiner ये नहीं देखेगा कि तुम्हें कितनी नॉलेज है, कि तुम्हें कितना आता है, वो ये देखेगा कि तुमने क्या लिखा है। तो सिर्फ अंडरस्टैंडिंग से काम नहीं चलेगा, आपको आंसर्स प्रेजेंट करने और लिखने आने चाहिए। और एक और चीज़ मुझे उनकी क्लासेस में बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, मतलब कुछ बच्चों को अच्छी लग सकती है बट मुझे पर्सनली तो अच्छी नहीं लगी। जैसे क्लास में जब कोई नोट्स वगैरह मैम लिखवाती हैं तो उसको नोट करने के लिए वो टाइम देती हैं कि आप नोटबुक में नोट कर लो। तो यार उस दौरान ना वो क्या करती हैं, वो बैकग्राउंड में या तो सॉन्ग्स चला देती हैं या फिर कुछ भी बैकग्राउंड में ना म्यूज़िक व्यूज़िक मतलब चला देती हैं। तो यार कुछ लोगों को अच्छा लग सकता है बट मुझे तो अच्छा नहीं लगता, because यार हम ना एक जोन में होते हैं कि भाई हम पढ़ने आए हैं, तो उस दौरान कोई सॉन्ग चलाए ये सब, तो वो सब मेरे को इरिटेट करती थी चीज़ें। तो यार थर्ड सब्जेक्ट की बात करते हैं। थर्ड सब्जेक्ट था Cost & Management Accounting, जिसकी क्लास मैंने ली थी संकल्प कांस्तिया सर से। मतलब ये सर भी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं एंड इनके दो चैप्टर से, एक था स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, एक था मटेरियल कॉस्टिंग। ये दोनों टॉपिक्स जो थे मेरे को बहुत बढ़िया समझ आए थे। ओवरऑल ये टीचर अच्छे हैं, बट मेरे को एक चीज़ इनकी वैसे लगी कि अगर ये जो इनके क्वेश्चंस है ना, जो इनकी बुकलेट होती है उसमें क्वेश्चंस होते हैं, तो अगर वो क्वेश्चंस में अगर वो आंसर्स भी प्रिंट करके देते ना तो वो ज़्यादा बेटर रहता, बिकॉज इन्होंने बहुत सारे क्वेश्चंस क्लास में नहीं करवाए थे। तो अगर हम खुद ट्राई करें तो अगर तो हम वेरीफाई करने के लिए कुछ तो चीज़ें होनी चाहिए ना कि वेरीफाई हो जाए कि आंसर ठीक है या नहीं है, या फिर स्टेप बाय स्टेप पता चल जाए। तो वो चीज़ मेरे को एक ड्रॉबैक लगी। At least P Y Qs, M T Ps, R T Ps के आंसर जो है वो प्रिंट करने चाहिए थे उनको। बाकी ओवरऑल तो अच्छे टीचर हैं। फोर्थ सब्जेक्ट की बात करते हैं जो है Taxation, जिनकी क्लासेस मैंने ली थी Bhanwar Borana sir and Rajkumar sir से। तो यार अगर तुम बीबी सर की क्लासेस लेने की सोच रहे हो तो मैं हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ, मैं बोल सकता हूँ कि तुम आंख बंद करके इनकी क्लासेस परचेज कर सकते हो, बिकॉज ये बहुत ही बढ़िया पढ़ाते हैं। क्योंकि भाई डी टी का सिलेबस इतना वास्ट सिलेबस है वो तुम्हें भी पता है, और ये टीचर जो है वो बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट कराते हैं कि टैक्स क्या होता है, दो टाइप के होते हैं, वो बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट कराएंगे और धीरे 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 तुम्हें पीक लेवल तक पहुंचा देंगे और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि तुम्हारा सिलेबस कब ख़त्म हो गया। हर क्लास की स्टार्टिंग में जैसे आज कोई करंट चैप्टर चल रहा है तो नेक्स्ट क्लास में उस चैप्टर का जितना भी सिलेबस कंप्लीट हो गया ना उस सबको रिवाइज कराते हैं। तो हर क्लास में रिवीजन भी होती रहती है। और अगर आप इनके क्लासेस लोगे तो आप इनके रिवीजन लेक्चर्स जो होते हैं वो उनका भी फ़ायदा उठा सकते हो, क्योंकि वो एक घंटे डेढ़ घंटे में पूरा चैप्टर कवर करा देते हैं, मतलब रिवाइज करा देते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ लगती है मेरे को। मैं तो एग्जाम टाइम में भी इनके रिवीजन लेक्चर्स ही देख के गया था। So he is the best. Next बात करते हैं राजकुमार सर। राजकुमार सर भी बहुत अच्छे हैं। मतलब I D T यार इतना सिलेबस वैसा वाला है ना कि इसमें समझ नहीं आता कि क्या चीज़ें याद करने वाली है, क्या चीज़ें याद नहीं करनी, मतलब कंटेंट बहुत ज़्यादा है। एक चीज़ मेरे को थोड़ी ठीक नहीं लगी, वो है कि I D T class में ना कुछ कुछ क्लासेस में, सारी क्लासेस में नहीं, एंड की जो क्लासेस होती है ना, कुछ कुछ क्लासेस में ना उन वो नोट्स जो रिटर्न नोट्स होते हैं वो पहले से ही बना के लाए थे ताकि उनका समय बच सके, ताकि वो सिर्फ मतलब समझा सके फटाफट। बट हमें तो पॉज करके नोट्स लिखने पड़ते हैं ना नोटबुक में या फिर बुक में, तो कभी कभी तीन घंटे की क्लास ना चार घंटे या फिर साढ़े चार घंटे की हो जाती थी, क्योंकि मैं पॉज करके नोट्स लिखता था ना। तो अगर आप इनकी क्लास परचेज करना चाहते हो तो ज़रूर करना, बहुत अच्छे टीचर हैं और वो जीएसटी पोर्टल का भी इस्तेमाल करते हैं क्लासेस के बीच में, बिकॉज प्रैक्टिकली जो चीज़ें याद रहती है ना वो लर्न वाइज या फिर थ्योरी वाइज हमें याद नहीं रहती। अब बात करते हैं Group 2 की। सो Group 2 में पहला सब्जेक्ट आता है Advanced Accounting, जो कि मैंने again CA Praveen Sharma sir से ही क्लासेस ली थी और वही सेम चीज़ें यार जो मैंने अकाउंट्स की अकाउंट्स के टॉपिक में बोली कि बुक्स भी बहुत अच्छा होती है, कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ाते हैं, अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, क्वेश्चंस करवाते हैं बहुत सारे, तो डाउट्स भी पूछ सकते हैं, तो ये सब सेम चीज़ थी। ओवरऑल ये बहुत ही बेस्ट टीचर हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं Auditing & Assurance की। Auditing & Assurance की मैंने क्लासेस नहीं, सिर्फ बुक्स ली थी सीए kapil गोयल सर की, मैंने क्लासेस नहीं ली है बिकॉज मेरे को, जैसे मैंने लॉ में बताया ना कि मुझे लॉ में एक्सपीरियंस हो गया था कि यार थ्योरी है तो करनी तो मुझे अल्टीमेटली मैंने खुद ही करी थी। जो उनके मैराथन्स है और जो रिवीजन लेक्चर्स हैं तो वो मैंने रेफ़र किए थे ताकि बस मेरे को समझा दे, अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि अच्छा इस टॉपिक में यही है, बाकी मैं लर्न तो मैं अपने आप कर लूँगा। और मैं अगर इनकी बात करूँ तो इनकी बुक में ना कुछ कुछ मिस्टेक्स थी, मतलब स्पेलिंग वाइज, तो वो मेरे को थोड़ी खटकी। मतलब अब देखो स्पेलिंग्स तो गलतियाँ तो हो जाती है ना प्रिंटिंग में, उसको तो हम कुछ नहीं कर सकते। और वो यूट्यूब पर भी डेली एक्टिव रहते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ लगी बिकॉज ना उसकी वजह से स्टूडेंट जो है ना वो कनेक्टेड रहता है टीचर के साथ। थर्ड सब्जेक्ट में हम बात करते हैं EIS SM, वो मैंने ली amit tated सर की, सिर्फ बुक्स, क्लासेस नहीं, बिकॉज अगेन थ्योरी सब्जेक्ट है तो मैं सिर्फ इनके जो मैराथन और जो रिवीजन लेक्चर्स है मैं बस वो रेफर करता हूँ और बहुत अच्छा समझ आ जाता है और बस मैं अपना लर्निंग पे फोकस करता हूँ। नोट्स भी बड़े प्यारी हैंड राइटिंग में लिखे हुए हैं और इन, उनकी बुक्स में एम सी क्यूज़ वगैरह जो होते हैं बहुत सारे, और बहुत सारे केस सिनेरियोज होते हैं पास्ट ईयर्स के, ठीक है, जो भी चीज़ें होती हैं, तो बहुत अच्छी बुक्स लगी मेरे को इनकी ओवरऑल। तो fourth and the last subject है FM ECO, जो कि मैंने ली थी rk mehta सर से। इनकी बेस्ट बात मेरे को ये लगती है कि जो थ्योरी है ना ये वो हाथ से लिखवाते हैं, मतलब खुद भी लिखते हैं और, और हमें भी लिखवाते हैं। तो यार इससे क्या होता है, हमारी ना जो एक तरह से याद बहुत ज़्यादा अच्छे से रहता है जब हम खुद हाथ से लिखते हैं तो। मतलब इतने हौले हौले पढ़ाते हैं ना, मतलब मज़ा आ जाता है। मतलब धीरे धीरे चलते हैं आराम से, कॉन्सेप्ट वाइज, कोई फालतू कॉमेडी नहीं करते, कोई जोक्स वगैरह फालतू नहीं मारते, कोई टाइम पास फालतू नहीं करते, बस आराम से सीरियस होकर पढ़ाते रहते हैं। पर मैंने एक डिफ़िकल्टी फेस करी एग्ज़ाम टाइम में कि क्या होता है, जब हम जब मैं रिवाइज़ करने बैठा ना तो उसमें उस वक्त मेरे को समझ नहीं आया कि मुझे कहाँ से स्टार्ट करना है। जैसे अगर हम अकाउंट्स की बात करें तो अकाउंट्स वाले सर क्या करते हैं, कॉन्सेप्ट समझाते हैं, कॉन्सेप्ट्स की थ्योरी लिखवाते हैं, फिर उसी के नीचे ही क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड। बट FM ECO में क्या होता है, उनकी थ्योरी जो है वो बुक में लिखवाते हैं और जो क्वेश्चन है वो नोटबुक में लिखवाते हैं। तो वो समझ नहीं आता कि पहले हम थ्योरी पूरे चैप्टर की पढ़ें या फिर क्वेश्चन स्टार्ट करें, समझ नहीं आता, मतलब कुछ कन्फ्यूजन सी हो जाती है। तो ये मेरे को थोड़ी दिक्कत लगी। बाकी तो टीचर बहुत अच्छे हैं। So this was my honest review about my CA intermediate faculty. So I hope you like this video and यार बहुत एफर्ट लगता है वीडियोस बनाने में, तो यार लाइक ज़रूर करना। एंड नीचे ना यार, नीचे देखो थोड़ा ना, मतलब सब्सक्राइब कुछ लिखा होगा, मतलब सब्सक्राइब करके कुछ लिखा होगा, बस आप आपको कुछ नहीं करना, बस हल्का सा ना उस पर क्लिक करना है, बस बस और और कुछ नहीं करना आपको, बस हल्का सा क्लिक करना है, बस बस ये काम करना है आपको। अभी कर दिया ना, चलो बढ़िया। चलो यार मिलते हैं अगली वीडियो में and all the best for CA foundation student जिनके भी अभी दिसंबर में एग्जाम्स हैं। अपने आप को किसी से कंपेयर नहीं करना, just be your own perfect. Bye bye.
This is war with the enemy. Think that it was meant to be.
एक चीज़ दिखाऊं।
Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering.